हेलोओ फ्रैंस अगर आप गोर्पंट बेखिंसी के तलास में है सरकारी नौकरी के तलास में यह वीडियो आपके लिए है और बहुत अच्छा स्क्राइब क्यों कि तो locked है उससे तो उसका लिक जो है दोस्तों में अपने वीडियो के डिस्क्रिमें दी आ है वहाँ से भी आप उसके फॉर्म के लोड कर सकते हैं हमारे वीडियो को लाच सकते देखिए और फॉर्म को आसानी से वरिये और हमारे वीडियो अच्छा लगे लाइक बटूंको दबा दीएगा द दूस्तों राज्टी के सिविल कोट है उसमें फॉर्फ गैट का भंजी आया है आप बहुत ही ज्यादा सीट है उसकी कितने वित्रमान है कया के चलिए देखते हैं अप दोस्तों सबसे पहला जो है देखरें आप चप्रासी या अदिष्पाल यह देख रहे हैं उसमें जो है एक तालिस सीट है और दूसरा है सफाई कर्मी उसमें चार सीट है आपका देख रहे हैं और तिसरा है दफ्तरी इसमें एक सीट है चोथा है जे रोक्स ऑपरेटर के लिए उसमें भी एक सीट है और पांचवा है माली इसमें भी एक सीट है और पुल मिलाकर जो है टोटल इस विल कोट में राची के जो वह 48 सीट है और सब को विचनमान सेम है बावन सो से 20 जादो सो यह आपका इसकेल है और ग्रेट पर 1800 है और जो यह 18,000 का लेवर वन है सब का सेलरी जो है सेम है और दोस्ते इसमें आगे क क्या क्या है चलिए हम देखते हैं step by step तक कि आपको कोई दिकत नहीं हो फॉम भरने में और आप फॉम भर रहे हैं तो सबसे पहला देखे दोस्तों सभी पदों के लिए जो नियुन्तम सेक्शनी योगता है वो मेट्रिक पास होना चाहिए या उसके समक्ष कोई भी डिगरी है वो होना चाहिए और अधिस्पाल है तो पुरुष आवेजकों को सैक्री चलाने के अवे अनुभव होना चाहिए और दूसरा पॉइंट देखते हैं अब जेरोस ऑपरेटर जो पद है उसके लिए अभिरति को जेरोस मशीन चलाने का कम से कम तीन वर्स का अनुभव होना चाहिए अनुभव पर्मानपत्र आवधन के साथ सलन होना अनिवार है वरना इसके बिना रिफोर्म आपका सुविकार नहीं होगा तीसरा जो देख रहे हैं तो दोस्तों यह उम्मिद्वार जो है मानसिक एवंग सहारिक रूप से सभस्त हो और नेतिक चरितर अच्छा हो और किसी भी अपरादिक आश्रन वाले इसी मामलय महें उसका कोई भी केस ना हो चोथा जो है जोब्या अनुसुष जाती जनजाती में आते हैं क्यमिकलाणहिए उसके दवारा आपको नियम लागो होगा आपको शख्षम पधिकारी है इसके दवारा आपको मिर्गत होना च सौध अभिभार्पान्ष्ण करके आपको देना है और 7 साथ में भर रहे हैं सबी को साथ में साथ में आपको से शनलग्न करना है और आप अशनद्था सथानिता करलाभ लेने चाह रहे हैं तो राज सरकार के सक्षम परदिकारी के द्वार तो मिसाल totaक् दिखा रहा हूं आपको जो फॉर्मेट है हर पत्र को यह जो है आपको खुद हाथ से लिखके आपको भरना है तभी वह स्विकार होगा नहीं तो वह आपको रत कर देगा और परवेश पत्र भी जो है देवनाय क्रेट में होना चाहिए और यह आपको सब्सम्मेट पॉइंट चोविश नौ इन्हीं चोविश सितंबर अठारे तक आपको यह स्वेग खुद जाकर जमां कर सकते हैं यह आपको रेजिटरी से यह स्पिट पोस्ट से आप कर सकते हैं अगर खुद जा रहे हैं तो आपको साड़ेदा से पांच सब्सक्र summa में जाएंगे साथ्वा जो हैं हरं ऐघएंफन पत्र के साथ तीन पास्पट सायल का फोटोग्राफ देना है एक देना है अबदर पत्र पर दिखारूंँ को कि यहां पर दीना आपको और दूसरा देना है आपको यह आपको जो है प्रवेस पत्र जो आपको लिए निल्गत होगा तीसरा आपको देना एक्स्ट्रा में औरहें पर देख रहें है आप जिससे की एक अवभर्डन पत्र Google दूसरा पर द्रॉस पर और तिसरा अत्रिक्त और एक जो है सोपता लिखावा लिखापा जिसमें कि आपको प्रवेश्पत्र भीजेगा और जो परवेश्पत्र निर्गत करने है तू जिस पर आपको 40 रुपय का डाक्टिक्ट सटाववा होना चाहिए वो आविदन पत्र के साथ सलंग्ण करें और जो दोस्तों जो उसका उम्र सीमा रखा गया है अवेदक का वो 18 18 को कम 16 16 रुपयर्स होना चाहिए और अधिक्तम जो आपका समान जाती है आरश्चन के स्विधा जार्गन राज निर्दारित निमावली के अनुसार होगी जो सबसे इंपोर्टेंट जो इंस्ट्रक्शन है जो महत्पूर निद्रे से वह क्या है कि आविदन पत्र जो है परपत्र को एक परपत्र खो दो भाग में है इसको अलग-अलग पन्नों में अलग-पन्नों में इसे करना है और देखिए दुसरे सबसे में पॉइंट परपत्र को जो है आपको प्रारूप जो हिंदी में भरें जो कि खुद हाथ से लिखा हुआ होना चाहिए और देखिए यहां पर परपत्र खो जो है वह निश्चित रूप से टंकित परती में या परपत्र को यह आपको खुद हाथ से लिखना है यह वाला उपर जो अविदिन का परपत्र है और दूसरा आपको दिखात रहा हूं ताकि कोई गलती नहां हो यह देखिए परपत्र रखो जिसमें आपकी आपका परवेस्पत्र निर्गत होगा वह आपको टाइप क्या होन कर अनकंडिकाएं जो है अविवर्ती स्वेंग भरें देखिए मैं दिखा रहा हूं आपको देखिए यह आपको स्वेंग भरना है यह इतना और इसके बाद यह पांच चे साथ इच्वड़ देना क्यों यह निखा हो है केवल कार्याले उप्यों गेतु इसको आपको निच दुवार का आविदन रद करते जाएगा और तत्त संब्धी किसी परकार का पत्रचार को मानी होगा अविदा का परवेश पत्र जिसमें सांश्यतकार का अस्थान एवंग तिति अंकित होगी उनके दर्शाये पते पर डाग दुवारा भेजा जाएगे निए आपको पत के लिए आवदन कर रहे हैं सिरेनी बड़े बड़े साफ अक्षरों में लिखा जाना आवसक है बहुत को क्या करते हैं इस चीज को इस पॉइंट को भूल जाते हैं इस लिए इस पॉइंट पर जवर धियान देना है और लिखावे के उपर में जिस तरह खा गया है उस इसकी मेरे वीडियो में आप step by step देखें होंगे और असानी से सिखें होंगे कैसे form को भरें किस तरह करें कोई चीज आप छुटे नहीं इसको असानी से पढ़ें और असानी से पढ़कर इसे भरें दोस्तों उम्मिद करता हूं हमारी जो information है आपको अच्छा लगा होगा प कोई भी दिक्का तो हमें comment box में comment कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में थेंक्स पर वाचिंग